नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूं आप लोग बहुत अच्छे होंगे और आपकी तैयारी बहुत अच्छे से चल रही होगी। दोस्तों, जैसे कि आपको पता है कि हम यूपी ट्रिपल एस सी से जुड़े सभी अपडेट आपके सामने लेकर आते हैं और सभी अपडेटों को हम अपडेटेड कराते हैं। और उसी बीच एक बहुत बड़ा अपडेट आपके सामने निकल कर आ रहा है और वह अपडेट क्या है मैं आपको बताना चाहूँगा। यूपी में उत्तर प्रदेश आयोग के द्वारा यानी कि यूपी ट्रिपल एस सी आयोग द्वारा एक वैकेंसी सात जुलाई को निकाली गई थी और बहुत बड़ी वैकेंसी थी, जिसे हम कह सकते हैं आपकी इन्फोर्समेंट कांस्टेबल जो होते हैं, प्रवर्तन प्रवर्तन जो होते हैं आपके कांस्टेबल, यानी कि जो आरटीओ के साथ परिवहन विभाग के माध्यम से निकाले जाते हैं, आरटीओ के साथ भूमिका निभाते हैं, ऐसे कांस्टेबल जिसकी नीड होती है उत्तर प्रदेश में हर एक व्यक्ति की जाने की। आपको उसकी सर्विस के बारे में और सब बातें पता है, मुझे बताने की आवश्यकता नहीं है। ठीक है दोस्तों, तो इस पर ज़्यादा पद निकलते नहीं हैं, चार सौ सत्तर पद निकले थे। ये बहुत बड़ी वैकेंसी मानी जाती है इतने पदों में भी। और ये आवेदन मांगे थे सात सात दो हज़ार तेईस को। बच्चों, अब इसमें थोड़ा सा एक समझ लेना है, आयु मैटर करती है, अट्ठारह से पच्चीस मांगी है, क्योंकि यूपी ट्रिपल एस सी में अधिकतर आयु जो मांगी जाती है, यूपी ट्रिपल एस सी में अधिकतर आयु मानी मांगी जाती है वो अट्ठारह वर्ष से चालीस वर्ष मांगी जाती है या इक्कीस वर्ष से चालीस वर्ष मांगी जाती है। यूपी में अट्ठारह वर्ष से चालीस या इक्कीस से चालीस। और यहाँ पर देखिए कितना है, अट्ठारह से पच्चीस। इसमें बहुत बड़ा फ़ायदा मिलने वाला है आपको, वो पैट स्कोर में मिल सकता है, भर्ती में मिल सकता है, समझ गए नहीं, सब चीज़ों में मिलेगा। तो देखिए इसमें योग्यता क्या मांगी थी बच्चा, योग्यता मांगी थी यूपी पैट दो हज़ार बाईस का होना चाहिए। जो बच्चा यूपी पैट दो हज़ार बाईस का दिया हुआ है तो वो ही इसमें आवेदन कर, कर सकता था, तो उन्हीं बच्चों ने इसमें आवेदन किया है। टेन प्लस टू इंटरमीडिएट इसमें मांगा था, ठीक है। हाइट का मेंशन जो था एक अड़सठ था, एक बावन महिला वर्ग की, S C sorry S T में एक साठ और महिला वर्ग की एक सैंतालीस। चेस्ट ओनली मेल, ठीक है, कितना है उनासी से चौरासी और सतहत्तर से बयासी एस टी में। ये किसके लिए है, एस टी कैंडिडेट के लिए। तो ये तो हुआ इसका परिचय। थोड़ा सा इसमें पीटी यानी कि फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट जो होता है आपका, वो क्या होता है, दौड़ चार पॉइंट आठ किलोमीटर सत्ताईस मिनट में नॉर्मल है, लग जाती है। दो पॉइंट चार किलोमीटर है सोलह मिनट में है फीमेल के लिए, ये भी लग जाती है। सब कुछ अभी नॉर्मल है, अभी सब कुछ नॉर्मल है। एक तो बस ये वाला खेल है कि अट्ठारह से पच्चीस मांगी है, एक तो ये अट्ठारह से पच्चीस मांगी थी एज, ठीक है, एक तो ये खेल था। और दूसरा खेल आपका क्या है कि Syllabus को लेकर, ठीक है। Syllabus क्या है, भाग वन में इसमें Syllabus चेंज किया गया था बारह तारीख को, बारह दस बारह दस दो हज़ार तेईस को Syllabus मेंशन कर दिया था आपकी वेबसाइट पर, इसलिए उसी से हम रिलेटेड बता रहे हैं थोड़ी सी बात। देखिए इसमें Syllabus चेंज किया, बहुत पहले दे दिया Syllabus. सार्वजनिक परिवहन संबंधी जानकारी यूपी से होनी चाहिए, कितने बीस प्रश्न आएंगे, बीस अंक के। पर्यावरण अनुकूल सड़क परिवहन से बीस क्वेश्चन आएंगे और बीस ही अंक के होंगे। सड़क संबंधी जानकारी होनी चाहिए आपको पच्चीस प्रश्न पच्चीस अंक की, किस तरीके से रोड चलना है, किधर रोड पर चलना है, बाएं दाएं, पूरी जानकारी होनी चाहिए आपको। प्रशासन का ज्ञान हमें होना चाहिए, प्रशासन में इनके लिए क्या नियम है, क्या कानून है, क्या अधिनियम है, क्या विधेयक है इसमें, तो पंद्रह से पंद्रह, ठीक है। और यूपी जी के, ये यूपी जी के तो हर भर्ती में कर दिया अब इन्होंने यूपी की।
बीस प्रश्न और बीस ये, इसमें से सौ प्रश्न हैं, सौ अंक हैं पार्ट वन में, भाग वन। और यहाँ पर आता भाग टू, कंप्यूटर प्रौद्योगिकी, किसमें कंप्यूटर प्रौद्योगिकी जानकारी होनी चाहिए, पचास प्रश्न पचास अंक, पूरा दो घंटे में पेपर होना है, एक बटा चार निगेटिव के साथ। तो ये तो हुआ इसका बेसिक जानकारी। अब मुद्दे पर आते हैं, सीधी क्या है कि एग्ज़ाम कब होगा, शॉर्ट लिस्ट कब होगी और Syllabus अब दे दिया है तो कितने बच्चों को बुलाया जाएगा। सबसे पहले मैं बताता हूँ आपको इसमें पैट शॉर्ट लिस्ट की, इसकी पैट शॉर्ट लिस्ट की बात बताने वाला हूँ भैया। इसमें अभी आयोग में जो इसके बारे में बात हुई थी, तो इसके बारे में जो आयोग में बात हुई तो वो बात हुई कि इसका जो शॉर्ट लिस्ट आएगा वो फेब के फेब के लास्ट वीक में आएगा। कब आएगा? लास्ट वीक में, यानी कि फरवरी के लास्ट वीक में इसका पैट स्कोर आ जाएगा। लास्ट वीक में इसका पैट स्कोर आ जाएगा। और इसमें पैट स्कोर जो रहने वाला है, जिन बच्चों का पैट स्कोर रहेगा, मैं आपको बताऊंगा। आप सोच रहे हो कि सर चार सौ सतहत्तर पोस्ट है तो ये तो पैट स्कोर बहुत रहेगा। आप यहाँ तो देखिए कि 18 से 25, पहली बात तो ये एज के कम बच्चे होते हैं यूपी में जो आपके ये वाली फॉर्म भरते हैं, क्योंकि 400 पोस्ट देखकर नहीं भर पाते कि 470 पोस्ट हम नहीं भर रहे, इसलिए बहुत सारे बच्चे जो है इस फॉर्म को नहीं भरते हैं, इसलिए बहुत कम फॉर्म भरे गए हैं। इसके लिए आरटीआई की गई है, उसका जवाब जैसे ही आएगा कितने फॉर्म है हम आपको बता देंगे। आरटीआई की गई थी, एक आरटीआई और की गई थी उससे पहले, तो उस आरटीआई में जो है कुछ मतलब न्यूज़ सही नहीं मिली थी, इसलिए वो आरटीआई नहीं थी, एक आरटीआई की गई है। उस पर हम आपको एक जैसे आरटीआई का जवाब मिलेगा हम आपको उसका पूरा जो है वाइवा आपको जो है पूरा बता देंगे बोर्ड पर। तो इसमें पैट का स्कोर अभी फ़िलहाल में जो हम बता रहे हैं, अभी हम फ़िलहाल में बता रहे हैं जिन बच्चों के भी पैंसठ से, जिन बच्चों के पैंसठ से और सत्तर के बीच में नंबर बनने हैं, कितने बनने हैं, पैंसठ से सत्तर के बीच में अगर पैट में जिनके नंबर हैं और आवेदन किए हुए हैं इसमें, तो उनका तो इसमें हो सकता है कि वो अपनी तैयारी बरकरार रखें। लंबा समय इसलिए दिया है क्योंकि Syllabus बिल्कुल ही अलग है, केवल एक यूपी के जीके को छोड़कर और सारा Syllabus जो है वो बिल्कुल ही अलग है। इसका पूरा टोटल Syllabus जो है बिल्कुल अलग है इसमें, ठीक है। इस Syllabus को बहुत कम बच्चे, वही बच्चा करेगा जिसका pet cut off में आएगा, वही बच्चा जो है इसको तैयार करेगा, और किसी चीज़ को कोई तैयार नहीं कर सकता। फिर दूसरी सबसे बड़ी बात यह है कंप्यूटर, ये भी बच्चे बहुत कम उम्मीद रखते हैं इस पर भी, ठीक है भाई। तो शॉर्ट लिस्ट कब हो जाएगी आपकी? फरवरी के लास्ट वीक में हो जाएगी, ठीक है, अगर कुछ बना बिगड़ा नहीं तो। फिलहाल में फरवरी के लास्ट वीक में इसके चांसेस हैं, क्योंकि आयोग में इसकी बात को लेकर चर्चा चल रही थी, क्योंकि तुम्हें पता है जो लोग इसमें फॉर्म डाले हुए हैं वो तो बिल्कुल शांत हैं, वो तो लोग शांत हैं इसमें। मैं फरवरी लास्ट वीक में इसका पैट का हो जाएगा, परंतु इसका एग्ज़ाम जो होगा, जो इसका एग्ज़ाम होगा वो चुनाव बाद होगा। इसका एग्ज़ाम जो होगा वो कब होगा? वो होगा चुनाव बाद। अभी अभी फ़िलहाल में जो सुनने में मिल रहा है वो यह है कि चुनाव बाद जो है इसका एग्ज़ाम होगा।
अभी जो सुनने में बात मिल रही है वो क्या होगा कि इसका एग्ज़ाम जो होगा चुनाव बाद होगा, बहुत लंबे समय तक इसको खींचने वाले हैं, ठीक है। क्योंकि अगर पैट इन्होंने फरवरी में दिया तब भी ठीक है, मार्च में दिया तब भी, क्योंकि मार्च के बाद तो कोई पैट का स्कोर आने वाला है नहीं इसका, ठीक है भाई। तो पैट शॉर्ट लिस्टेड आ गई आपकी। Exam date मैं आपको बता चुका हूँ कि चुनाव बाद एग्ज़ाम होगा, जब भी चुनाव के बाद आप आयोग को फुर्सत मिलेगी उसके बाद जो है इसका एग्ज़ाम होगा। रही बात मेंस एग्ज़ाम में कितने बच्चे बैठेंगे, मेंस एग्ज़ाम में कितने बच्चे बैठेंगे मैं आपको बता देता हूँ। पोस्ट जो है वो आपकी है चार सौ सत्तर, ठीक है, चार सौ सत्तर पोस्ट है। अगर मैं इसका पैंतालीस गुना करूँ कि ये लगभग जो है ऐसा मान चलिए पैंतालीस गुना बच्चे जो हैं यहाँ पर बुलाए जाएंगे। कितने बच्चे बुलाए जाएंगे? पैंतालीस गुना बच्चे जो हैं यहाँ पर बुलाए जाएंगे अगर हम बात माने तो इनकी, ठीक है भाई, क्योंकि पैंतालीस गुना बच्चों को ही ये पैट आपके हिस्सेदारी दे सकते हैं। तो हम ज़रा इसका कर लेते हैं, ठीक है। कैलकुलेटर, कैलकुलेटर है इसमें भाई, देखो कैलकुलेटर तो निकाल के ज़रा इसमें कहाँ पर है, बच्चों को बता देते हैं थोड़ा सा कि कहाँ पर है, ठीक है। कितने बच्चे बैठ रहे हैं, पैंतालीस गुना की बात कर रहे हैं, देखते हैं कितने हैं। देखिए अगर हम बात करते हैं यहाँ से कितना है, चार सौ सतहत्तर, चार सौ सतहत्तर इंटू फोर्टी फाइव यानी कि इक्कीस हज़ार चार सौ पैंसठ। ऐसा मान के चलिए कि ये बच्चों को जो मौका देंगे इसमें कम से कम कम से कम इसमें ये पच्चीस हज़ार से पच्चीस हज़ार से तीस हज़ार बच्चों को यहाँ मौका देंगे, पच्चीस हज़ार से तीस हज़ार बच्चों को ये मौका देने वाले हैं, क्योंकि इसमें देखिए काम बहुत है, इसमें फिजिकल भी है आपका, ठीक है। तो फिलहाल मैं ऐसा मान के चलिए कि पच्चीस हज़ार तो आप मान के चलिए, कितने बच्चे, पच्चीस हज़ार बच्चे जो है इसमें मान के चलिए जो आप एग्ज़ाम देंगे। और क्योंकि एग्ज़ाम बहुत डिफिकल्ट होने वाला है इसका, देखिए पूरा Syllabus जो है जीएस पे टिका हुआ है, पूरा Syllabus जीएस पे सार्वजनिक वाला है टोटल ये है। तो जितने बच्चे भी तैयारी कर रहे हैं वो मेंस में जिनके नंबर ठीक ठाक हैं वो अपनी तैयारी में लगे रहिए, क्योंकि बच्चे अधिकांश इस पर फोकस नहीं कर रहे हैं, सब उत्तर प्रदेश पुलिस पर फोकस कर रहे हैं, सभी एसएससी जीडीए फोकस कर रहे हैं, तो इसलिए आप इस पर फोकस कीजिए और आपका सिलेक्शन हो जाएगा। जैसे ही कोई जानकारी और मिलती है आयोग से, फिलहाल में अभी दो जानकारी थी कंप्यूटर, इसके, एक तो ये नया Syllabus ऐड करा था, तो इसमें बच्चे आ, सोच रहे थे कि इन्हें पुराने Syllabus का पता था, कुछ बच्चों को ये पता नहीं था कि शॉर्ट लिस्ट कब तक आएगी। बहुत सारे बच्चे कमेंट्स कर रहे थे, ठीक है, व्हाट्सएप पे भी बहुत सारे बच्चों ने कमेंट्स किया था कि हमारे ग्रुप से जुड़े हुए हैं, तो उन्होंने पूछा कि सब कुछ लोग जनवरी में बता रहे हैं, तो देखिए जनवरी में तो किसी हालत में नहीं आने वाली है, जनवरी का तो हमें पता है जनवरी में किसी हालत में नहीं आने की, पंद्रह फेब तक का भी हमें पता है कि नहीं आने की, पंद्रह फेब तक भी नहीं आने की, ये ना पंद्रह फरवरी तक आएगी शॉर्ट लिस्ट, और ये जनवरी में भी नहीं आएगी, ठीक है भैया, क्योंकि अभी जो है इस भर्ती को लेकर आयोग शांत है बिल्कुल, ठीक है। इतनी बात थोड़ा याद रखना है। तो फरवरी के लास्ट वीक में अगर थोड़ा बहुत याद आई आयोग को, ठीक ठाक चला, तो आयोग लास्ट में इस पर थोड़ा सा गौर कर लेगा, ठीक है भाई। तो चलिए, जैसे भी अगर कोई जानकारी मिलती है हम आपको ज़रूर बताएंगे। फिलहाल में इतनी जानकारी हमारे पास थी कि कब मार्च हो सकता, कब इसका एग्ज़ाम हो सकता और कब इसका एग्ज़ाम तो मार्च चुनाव बाद ही होना है। ये भर्तियाँ बहुत लंबी चलती हैं क्योंकि ये भर्ती लाइट में नहीं होती हैं, ठीक है बच्चों। तो चार सौ सत्तर पोस्ट थी, ज़्यादा पोस्ट भी नहीं थी, इसलिए थोड़ा सा गौर करना है। चलिए दोस्तों, तो मिलते हैं जैसे भी कोई जानकारी और मिलती है, परंतु वो जानकारी आप तक कैसे पहुंचेगी उसके लिए आप अगर चैनल से नहीं जुड़े हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। जानकारी से संतुष्ट है तो बेल आइकन ऑन करके जो है वीडियो को लाइक कर देंगे, जिससे कि आपको प्रत्येक नोटिफिकेशन का वीडियो मिल जाए। और अपने दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो जिनको भी अभी तक इस भर्ती के बारे में नहीं पता था, ठीक है बच्चों। तो मिलते हैं नए सेशन में नई जानकारी के साथ। जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।